दिवारम्योति दीवचोति रिजनादना दीवचो बरतुमें पादम दीवचोति नमोसुते बिद्या भारती कासी प्रांत के किरतिय दिवस की वंदना सवा में आस्ववी का स्वाज़त है वरका सोभाग है कि आज हमारी सवा में मंच पर ऐसे तीन बरिष्ट जानुपस्थित हैं कि उनका मैं इस वर की ओर से स्वाकत करता हूं विनंदन करता हूं कि नारे बेटे हुए आधिनी रजिनी स्पाथक जी मद्य प्रदेश में अनेक बर्सों तक प्रचारक रहे विला प्रचारक विभाग प्रचारक और मद्य जो छेत्र है उसका जो महा कोसल प्रांथ है इसके विद्ध्य भारती के संग्ठन मंत्री रहे हैं है है भर्टमान में विद्ध्य वारत्य के जो और प्रमकिस नाते स्वंपूरक प्रांथ करते हैं और कारकरतों का मारदर्शन करते हैं कि आज हम सब के साथ हैं कि मद्ध में बिराजमान आद्रणी योगेश जी उत्तर प्रतेश के बरिष्ट प्रचारकों में से एक कि बहुत ही जीवन के प्रारंब काल में ही शिक्षा पूरी कर आप प्रचारक बने और अन्य छेत्रों में काम करते हुए है दिशील प्रचारक जिला प्रचारक अनेक बषवत् से बिघ्षाब करें है इद्ध्या भारती जुज परांद चुछील ऑद्धोर कानपुर के संगध्या मत्री रहें ईद्ध्या भारती के छेतिय जंक्ष्ण मन्तिरे है अ विद्ध कि उसका मारदर्शन करते हैं गोरगपुर केंद्र है योगी जिवाइशाब का आज कि इस वर की उन्ना सावे में आज योगी जिवाइशाब का स्वागत करता हूं इस किनारे बेठी आज नहीं रेखा भें चुड़ा समान तल एक नाम की चर्चा हुई थी स्रफ्देल अज्याराम तोमर शिक्षा संस्कृती शिक्षा मनोविज्ञान शिक्षा धर्शन भारतिय जिवन मूल इन्हें शिक्षा और समाज से यह व्यक्ति के विकास से जुए जितने पक्ष हैं उसको आधनिर गूप देकर युगा कुल बलाने वाले अशे सद्धेल लज्याराम जी शिक्षा को एक नई दिशा दी भारतिय शिक्षा धर्शन भारतिय जिवन मूल भारतिय संस्कृती भारतिय शिक्षा मनोविज्ञान उसको का गहन अध्यन किया और उसको युगानिकुल बना कर संपूर्ण शिक्षा जिगत को भारत को एक नहीं दिशा दी अने कुष्टकों का लेखन किया आज उन्हीं को पढ़कर इद्ध्या भारति ना कि वल भारत में परन दुनिया अगे शिक्षा जिगत में शेक्षित जगत का मारदर्शन कर रही है सदेट लज्जा रामजी के बहुत ही नजदीक रहने वाले हमारी जो तीन चार ऐसी बहने थी गुजरात की उनमें से एक रिखा बहन है सदेट उमर्जी के बहुत नजदीक रही हो और उनका पूरा मंत्र शिक्षा के छिट को जो दिया उसका आप सबने अगधिन किया है और जितने बिसे हमने गिनाएं आपको उन सब पर गान अध्धन करते हैं एक महारत हासिल की ऐसे हमारे तीन-चार बहने गुजरात की उदमें से रहा बहने नेक हैं आज के बरतमान समय में भारतिये शिक्षा का अलग जगाने वाली भारतिये शिक्षा दर्शन का अलग जगाने वाली भारतिये शिक्षा मनोविज्यान का अलग जगाने वाली भारतिये शिक्षा पध्यदी का अलग जगाने वाली ऐसी बैन इंदमत्री काटगरे का नाम हम सबने सुना होगा आध देश में बहुत ही काम कर रही है शिक्षा के चित्र में वो गुजरात में अपनी विद्ध्योता से उसमपूर देश के शिक्षा चित्र का मारदर्शन करती है और पिछले दिनों हम सब लोगों ने देश भर के ऐस से ना उनको सुना था वरन उनसे जिग्यासाओं का समाधान भी किया था उनके बहुत ही नजदीक रही रेखा बेहन वैसे भी गुजरात प्रयोग की भूमी है हम सब जानते हैं गुजरात में जन्मियाप सूरत में और शिक्षा पूरी करने के बाद ऊथ आपने शिक्षा की साधना का पथ अपनाया संपूर्ण जीवन मासारदा को समर्पितीया और विद्जा भारती की पूड का लिक का रख करता है सनाते अपना जीवन धान किया एक प्रचारिका के नाते ही हम मानते हैं कि आप संपूर देश का प्रवास करती है अनेक बर इस की अखिड़ भारतिय इस्सा सन्जोजिगा केनाते हैं उसारा देश का प्रवास करती है आज इस वाटिका कर जो भी ध्हांचा हमारे सामने है सुनने से लेकर जीरो से लेकर के और पांच शे पांच बरस तक की शिक्षा का उसका जो सारा भारतिय चिंदन के आधाप जो ध्हांचा खड़ा हुआ है इसको खड़ा करने में और वो बिद्धा भारति के कोने कोने पहुंचाने देश के कोने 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 पहुंचाने का बहु पूप्रो आपका केंद्र है और एक बालिका के लिए भारती बालिका के लिए जितनी चीजों करो सकता हो है, उसके सरी, प्राण, मन, बुद्धिय और आत्मा के समन्निक दिकास के लिए उन्सारे विघ्णों पर आपका बहुत गर्या अध्यन है, हैं सारे विश्वाइब और भात रखती हैं भारते नारी कैसी हो इसका इसका महत्भिश्पूर चिंतन है उसके लिए आप काम करती हैं वह अहरी गरूप से हम सब सबका सो भाग है को पिछले दिनों एक काम के सिल्सिर में आई इस परिसर में जवलपुर से और पिछले कई दिनों से हमारे साथ हैं हम लोगों ने आगरा किया था था थोड़ा समय निकालकर और हम सब के साथ से जंदना समय में रहें मैं विद्याबार्टी दुड़ी सब्सक्राइब करता हूं और उसे आगरा करता हूं कि आज कि अवसर पर विद्याबार्टी का शिक्षक कैसा हो कि उससे अपना विचार रखें इसलिए कि हम तक्नीकी प्रिशन तो प्राप्त कर रहे हैं लेकिन यंद्र के साथ हमको यंद्रवत नहीं होना है हमें जानते है किसी के जीवन में बदल लाने के लिए अपने जीवन में बदल लाना पड़ता है बाले एक लिखा हो कहीं अधिवालों उपर की जलती होई मुन्भती कि जलता हुआ दीपा की दूसरे को जला सकता है तो से फिक्षक भी एक दीप संभ है और वह अपनी प्रकास जीवन के प महत्पूर्ण शिक्षक का महत्पूर्ण पक्ष है, गुल है, उसका आचरण, उस पर ही आजले ने रेखा बहन, हम सब की चर्चा करेंगी, मुईंसे आग्रा करता हूँ कि अपना दिसे आराम करेंगी। उच्च तेक्निक दीजितल सुचना समवात केंद्र के इस प्रशिक्षन बर्ग में, वित्या भारती पुर्वी उत्तरवदेख शेत्र आयोजीत, इस वंदना सभा में, मंचस्त महनु भाव, नीचे विराजमान भासकर दुबेजी, प्रदेश निरिक्षक, एबं सभी गोरक्ष प्रांत से उपस्थित आचार्य बंदु भगीनी, सबको मेरा नमस्कार। आप लोग एक विशेश भर्ग में उपस्थित हैं, तीन दिन से एक अनुभाव भी कर रहे हैं, हम सब पुराने आचार्य हैं, बहुत सालों से अपनी विद्याभारती की योजना में काम करते हैं, अनिक प्रकार के वर्गों में भी आपने सहभागीता की होगी, विद्याभारती की आचारे की संकलपना क्या हैं, वो अनेक बार सुना होगा, कोई नई बात नहीं है, एक पुनस्वरण कराने का प्रयास आपके सामने रखती हूँ, सबसे पहले तो मैं आपको सोभागी साली मानती हूँ, कि कोरोना काल के बाद, विद्याभारती ने जो एक नई अलख जगाई, उसके सहभागी आप लोग बनें, और ओनलाइन शिक्षा, जिस प्रकार की हम भविश्य में देने बाले हैं, उसमें कुछ न कुछ विशेश, जो अपने स्थान पर संभव नहीं है, वो विद्याभारती ने योजना बनाई और आप लोग आए, ये बहुत हमारे लिए सोभाग्य का विश्य हैं, क्योंकि साम आपके व्यक्तित विकास के लिए भी बहुत उपयोगी होगा, हम सब विद्याले में काम करते हैं, हमारा लक्ष हम लोगों ने देखा होगा, हमारा लक्ष बहुत लोगों को याद भी होगा, क्योंकि वर्ग में हम लोग बुलवाते हैं, बात करते हैं, तो कोई मुझे बत आच्छा होती है या हमारे लिए उपयोगी है हैं ऐसी कौन सी बात है हमारा लक्ष जो है उसमें कोई याद है कोई बात जी आइसी वा पेडी का निर्मार करता है जीवन की वरतमान चुनोदियों का सावना कर सके इस प्रकार की पेडी का निर्मार की एक पहला वाक्य क्या है सबसे पहला वाक्य इस प्रकार की राष्ट्रिय शिक्षा प्रणाली का विकास करना है मतलब हम सब वरतमान समय की बात करें तो नई राष्ट्रिय शिक्षा नीती 2020 जो आई है उसमें हमारी बहुत महत्तो प्रण भूमिका होने वाली है खास तोर पर यहां जो बैठे है वो आचारे की क्योंकि नई राष्ट्रिय शिक्षा नीती में डिजिटल माने तक्निकी शिक्षा का महत्व ओनलाइन जो जिस प्रकार की पड़ाई होनी है उसका महत्व और बाकी जो जो नए नए आयाम नई राष्ट्रिय शिक्षा नीती में जुड़े हैं उसके हम भागिदार बनने व भुमिका है कि हम बाकी लोगों को भी हम जो जानते हैं वो बताएं सिखाएं और यहां जो आपने कोशल प्राप्त किया है यहां आपने जो नया सिखा है वो एक शिक्षक के नाते अन्य जो आचारिय बंदु भगिनी हैं उनके साथ यह बात सेर करेंगे तो मुझे लगता है क यह वर्ग की बहुत बड़ी सार्थक्ता होगी तो यह हमारी भुमिका रहेगी कि हम एक यहां जो पात दिन का प्रश्रिक्षन ले रहे हैं तो नई राष्टी शिक्षानीती में जो तक्निकी शिक्षा के माध्यम से हम विद्यार्थियों को कैसे पढ़ाएं उसका एक कोश असल प्राप्त करके आप लोग यहां से जाएं और वहां अपने आचार्यों का भी एक प्रचार प्रशार और सभी प्रकार से यह शिक्षा हम वहां जाकर दे दूसरी बात सरवांगन विकास की बात आई हैं तो कभी-कभी लगता है कि हम लोग अगर सरवांगन विकास हमार स्वेर्ड हो गें होगा तब हम विद्यार्थी का कर शकते हैं तो एक जिंद अंका विशय आपके सामने रखती हूं कि क्या हम सरेर सफित हैं मन से शांत और स्वस्त हैं प्राण शक्ति हमारी मने कह सकते हैं विजी गिश्व मन्नो वृत्ति वाली हैं क्या मने सभी प्रकार से प्राणिक विकास हमारा हुआ है तो शिक्षक के नाते अगर हम स्पस्थ होंगे हम ठीक होंगे हमारी विचार धारा ठीक होगी तब हम विद्यार्थियों के सामने ठीक से कोई भी विशय को रख सकते हैं और हमारा प्रभाव भी तब ही पड़ता है अगर हमारा ही विकास नहीं हुआ है तो हम विद्यार्थियों के सामने क्या अपने प्रेणा देंगे तो कह आठी विश्य के साथ साथ कुछ ऐसी प्रेणा दे जो हमारा विद्यार्ती स्वस्त्र हैं जैसे मैं बालीका शिक्षा में काम कर रही हूं तो कुछ बालीकाओ को मिलती हूं तो कभी-कभी एकदम दुबली पतली बालीका रहती है तो मैं उनसे सम्वध करती हूं कि बेटा तो कि इतनी पतली क्यों है तो कि देखो आज तो जीरो फिकर का जमाना है फेशन है पतला रेनाذा फिर पुल मिलाकर मैं वो विशय यह ऐसा ही आता है कि ज्यादा खाना नहीं चाहिए क्योंकि बोलब्डे जिरोईन है करीना कोपूर जीरो फिकर की है तो मैं भी जीरो फिकर की बनूं इस प्रकार का आदर्श उसके सामने हैं इसलिए खाती पिती नहीं है इसलिए कभी-कभी आपने देखा होगा मेदान में कुछ बालिकाय या बालक चक्रा कर गीर भी जाते हैं ज्यादा खड़े र होता है बाकी जो व्यायाम पहले साइकल चलाने का बहुत प्रचलन था दिरे-दिरे कम हुआ बैठे रहना माने आज हमारे बच्चे बैठे रहते हैं खेलते कुटते नहीं है छोटी आयों में भी मोटा पा आ जाता है तो कुल मिलाकर हम एक शिक्षक के नाते एक आचारे के नाते हम सरवांगेन विकास क्या होता है उसकी प्रेणा दे सकते हैं क्या यह हमारा लक्ष का एक बहुत मत्तो प्रुनव भाग था इसी प्रकार से एक उसमें जो भाई साब ने कहा कि वर्तमान चुनोतियों का सामना कर सके एसी युवा पेड़ी का निर्मान करना मतलब आज हमारे सामने इतनी चुनोतिया हैं कि हम पढ़ाते बढ़ाते शिक्षक के नाते यह सारी बाते कैसे हम उनके सामने रख सकते हैं परियावरन एक ब बहुत बड़ी चुनोति हैं इसी प्रकार से जो आज भोगवाद आज 12-15 साल का बालक है उनको भी 12-13-15 कपड़े चाहिए उनको यह चाहिए वो चाहिए माने संतुष्टी नहीं है कहीं भी भोगवाद बहुत बड़ा हमारे विद्यार्थी जीवन का बहुत बड़ी चैल पैसे चाहिए जो जेब खर्ची है वो भी ज्यादा चाहिए इस प्रकार की एक मानस हमारे विद्यार्थी जीवन में बना है तब हम एक आचारे के नाते साधगी क्या होती है कम में चलाना मैं कहती हूं मीत व्याई जीवन शेली मने हमारे पुर्खों ने कहा था कि एक करते हैं दो दो कर फटती हैं कहीं कहीं तो फिर उसको ठीगडा लगाते हैं फिर और फट जाती हैं तो फिर उसके आसन बना देते हैं पाउं पोच वाले फिर धीरे धीरे फटती है तो उसका रसोई का पोचा बनाते हैं फिर पोचा धीरे धीरे घिसके वो कुड़े में जा तो कितनी प्रोसेस एक चीज बरोत इसको कहते हैं मीत व्याई जीवन शहिली तो आज की सबसे बड़े चुनोती हैं कि अर्था अर्थार्जन की और हमारा विद्यार्थी आकरशित हो रहा है उसको ही सुख मानता है उसको ही सुविदा मानता है अगर मेरे पास ज्यादा कपड हैं अरे हम तो कितना एक अलमारी में पूरे परिवार के कपड़े आ जाते थे आज प्रत्येक की एक अलमारी में भी कपड़े समाने कपडों का तो अतिरेक माने हो रहा है कहने का मतलब है कि हम यह जो चैलेंज है जो चुनोतिया है समाज की प्लास्टिक की इतनी सारी चुन लेकर जाएगी, तो दस थेली वो लेकर आती हैं, एक में मिर्ची लाएगी, एक में टमाटर लाएगी, एक में बेंगल लाएगी, एक में लोकी लाएगी, तो ऐसे छोटी-छोटी दस प्लास्टिक की थेली आने के बाद फ्रीज में रखते हैं और ठैक देते हैं, तो हम कितन आते बढ़ाते हम कर सकते हैं क्या देखिए आप कैसे कर सकते हैं हम एक शिक्षक हैं तो क्रिया करना क्रिया आधारित प्रयोग आधारित शिक्षा हमारा जीवन वरत होना चाहिए मैं प्रयोग करके सिखाऊंगा सिखाऊंगी क्रिया करके सिखाऊंगी कि कहा जाता है कि जो आ प्रयोक्षिल क радं शिक्षां उसका एक विचार हम इक आचारे-नातिक करें तो मुझे लगता है अच्छा रहे गा इसी प्रकार से हम हम आचारय बने हैं तो मं से हम आचारय बने हैं क्या या मजबूरी से बने हैं क्योंकि कभी-कभी कही नौकरी नहीं मिली सरकार में b pert प्रयास किया विद्याभारती में आ गए क्या करें मजबूरी है चलो मजबूरी एक समय तो होगी लेकिन मजबूरी को भी मन से स्विकार करके हम विद्याभारती के आचारे के नाते अपना मन ऐसा बना सकते हैं कि मैं एक बहुत बड़ा राष्टिय काम कर रहा हूं कर रही मतलब जैसे कहा है कुछ महापुरुषों ने के वर्ग खंड में विद्यार्थी जो रहते हैं उसका भविष्य शिक्षक घड़ता है इसका मतलब हम लोग राष्टिय चुनोती जो है कि आज शिक्षा की जो दशा है आज जो शिक्षा की समस्या है उसको हम ठीक करने के तो मेरा ऐसा कहना है कि हम लोग मन से आचार्य बने आचार्यत्व स्विकार करें आचारे चानेक्या ने कहा है कि हम लोग राष्ट की जो समस्या है राष्ट की जो चुनोतिया है शिक्षा के माध्यम से कैसे उसको शिक्षक ही कर सकता है प्रलाई और निर्मान ओ किसकी में रहता है कहने का मतलब ये उच्च आदर्ष जो है परिस्थितिया होगी कुछ बाकी भी बाते होगी उसको छोड़कर एक बार हमने शिक्षक बनने का अवरत लिया है तो मैं प्रामानिक्ता से उसको निभाऊंगा उसको निभाऊंगी और मेरे जो विध्यार्थी थी है उसमें ऐसी अलग जगाऊ जो देश-वक्ती से ओट फरौद बने समाज और देश के लिए विचार करें इस परकार की अलग जगाने का काम सीख्षक का है, तो कहने का मतलब यह है कि हम लोग आचार इत्व को स्विकार करें और उसको विकसीद करें और अच्छे आचार बने का प्रयास करेंगे जो मुझे लगता है अच्छा है आचार या मेरा मिशन बनना चाहिए, मेरा मिशन क्या है? मैं शिक्षक हूँ तो मेरा मिशन है पढ़ाना, मेरा मिशन है विद्यार्थियों के साथ आत्मियता बनाना, मेरा मिशन है विद्याभारती को जानना, आज पूरे देश में जो शिक्षा जगत के अलग-अलग शेत्र हैं, उसमें विद्याभारती अखिल भारती अस्तर पर ऐसा शेत्र है, जो सर सरकारी नहीं है माने सरकारी सहाइता से नहीं चलता अपने बल पर चलता है और सबसे बड़ा उन्होंने उद्देश रखाए कि राष्टिय शिक्षानिती में आमोल चुर परिवर्तन करके एक नया विकल्प देना तो हमारे विद्याले एक एक विद्यार्थी हमारा विद्या जगत में रोल मोडेल कैसे बने अपना पाठ रचना अपनी पाठ्य वस्तू अपने पाठ्य पुस्तकों का पढ़ाने का तरीका पंचपदी शिक्षा पद्धती हमारी विशेस्ता है तो उसको मैं कैसे क्रियानमिन करूं उसके बारे में मुझे लगता है कि सोचने से बहु कैसे करूंगे उसके बारे में आज विचार करनी कि बहुत आवश्यक्ता है यह वंदना सभा को चिंतन सत्र चिन्तन सत्र कह जाता है तो कुछ विचार में आपके सामने रखती हूं कि जैसे समाज परिवर्तन करने के लिए आप कहेंगे हम क्या करेंगे हम तो बच्चों को पढ़ाएंगे गणित पढ़ाएंगे भाषा पढ़ाएंगे तो आप लोग बहुत कुछ समाज परिवर्तन में सवभागी कर शकते हैं आप जितने भी संकट हैं अगर संकटों को समझ कर विद्यालई स्तरिय विद्यार्थियों के माध्यम से उसका उपाय कैसे कर शकते अगर आचारिय सोथता है, शिक्षक सोथता है, तो मुझे लगता है कि उसका बहुत अच्छा परिणाम परिवार में जाएगा, हम जब मैं भी विद्यालई से प्रधानाचारे के नाते काम किया, तो हम उस जमाने में, जब मैं प्रधानाचारे थी, तो स्वदेशी का बहुत चला तो स्वदेशी विशय को लेकर इतना विद्यालई में पूरा एक वाताण बना था, कि बच्चे तुरन कहते हैं, स्वदेशी है विदेशी है, और उस समय हमने कॉल गेट वगेरे की होली भी जलाई थी, और एक वाताण बना था, कुल मिलाकर जितनी भी समस्याएं हैं, जि उन्होंने एक संकल्प लिया है, उसके बारे में हम कैसे सोच सकते हैं, छोटी-छोटी बातों में हमारे बच्चों की दृष्टी कैसे बदल सकते हैं, तो मुझे ऐसा लगता है कि एक शिक्षक का बहुत बड़ा दाइत्व भी हैं और आचारे का धर्म भी हैं, तो उस दृ परिवारों को अपना विचार देना चाहिए, हम मात्रों समयलन करते हैं, तो उसी परिक्षा की बात करते हैं, या फिर रिजल्ट की बात करते हैं, या बस यह हम वर्क की बात करते हैं, लेकिन आपके बालक की भूमी का देश के लिए क्या होनी चाहिए, आपकी भूमी का प अभी गभी बच्चों के सामने नहीं माता पिता के सामने रखनी चाहिए तो इस प्रकाश से परिवार प्रबोधन वी एक समाज परिवर्तन का और समाज की विचारधारा जो आज चल रही है उसमें एक नई क्रांती जगाने का काम कर सकता है तो हम अपने विद्याले में माता पिता को परिवार प्रबोधन की द्रश्ति से कुछ बाते रखेंगे तो मुझे लगता है कि ये बहुत बड़ा काम हो सकता है तो समाज परिवर्तन का जो काम है उसमें हम लोग परियावर्ण का जो संकट है आट नयने जो समस्यां आ रही है तक्नीक की जितनी भी प्लस पॉइंट है तो माइनस पॉइंट क्या है वो भी मतापिता को अउगत कराना चाहिए और बाकी जो जो बाते हैं वो एक समाज परिवर्तन में शिक्षक की भूमी था बहुत महत्तो प्रुण है इससे कोई अच्छी भूमी का होई नहीं सकती किसी की भी नहीं हो सकती मुझे लगता है कि आचारे की बहुत अच्छी भूमी का है राष्ट प्रेम देश्वक्ति समाज के प्रती समर्पन और हमारे जीवन में क्या मैं समाज की जो समस्या है उसके प्रती समिंदन सीन हैं क्या अपने आप समर्पन भाव अंदर से जगेगा समय देने लंगेगे ह तो हमारा जीवन मिशन हो जाएगा तो आचारे की भूमिका यह भी है कि जो हम देश-बक्ति की बात करते हैं तो हम देश-बक्त हैं क्या, DO select के अनुरूप अपना जीवन जी एकदम उसका एक परिणाम भी आता है और उसका एक कहते हैं कि बच्चे प्रेणा भी लेते हैं, इसी प्रकार से कल्पना शिलता, आचारे में कल्पना होनी चाहिए, कौन सी परिस्थिती में क्या होगा तो कैसे होगा, किस प्रकार से ये पाठ हैं, तो ये पाठ में कैसे पढ तरहूंगा ऐसी कल्पनाशिल्था मोवलीक नptions Real प्रकास आचारे में होना चाहिए प्रामानिकता में मेरे पांस जो 6 गंटे है उसमें प्रामानिकता से में काम करूंगा इस प्रकार का प्रण हम ले सकते हैं क्या कहने का मतलब यह है कि हमारा आचार्य गती शील होना चाहिए क्रिया शील होना चाहिए प्रयोक शील होना चाहि जीवन जो विद्यार्थी अपने पांस आते हैं उसकी प्रेणा कैसे बने उसको सहयोग कैसे करें एक बात में जरूर कहूंगी के शिक्षक के नाते ये बात भी होना जरूरी आज के जमाने की द्रश्टी से कुछ बच्चे मनो रुगन होते हैं आत्म विश्वास उसमें होता देते हैं तो वो बच्चे को मिलना व्यक्तिकत मिलना परिवार में मिलना कि आपका बच्चा ऐसा क्यों कर रहा है एक मैंने छोटी सी क्लिप्स देखी थी एक बालक रोज आता था विदेश की थी एक रोज आता था स्कूल में देर से आता था तो वो अध्यापकुन को मारत था एक सोटी ऐसे मारता था ऐसे हाथ करता था मारता था तीन बार ऐसा हुआ रोज देर से आना रोज मारना माने हाथ में मारता था शिक्षक और फिर अपनी जगा पर बैठ जाता था एक बार शिक्षक साइकिल से वह आ रहा था विद्या ले तो वह बालक जो रोज देर से आ भी स्कूल आता था फिर वो शिक्षक ने देखा कि एवी द्यार्थी रोज क्यों देर से आता है और फिर उस दिन भी वो देर से गया और फिर उन्होंने हाथ ऐसे किया शिक्षक ने मारा नहीं और शिक्षक ने एकदम गले से लगा लिया और पांच भी छटी का बालक था और अगरो एक्दम वो गदद हो गया कि मैंने जो किया तिरे साथ वो अन्या ही किया तो बालकों की मनस्तिति अगर सही नहीं है तो सही करना परिस्थिती ग्या मैं उसके अनूसार। उनके साथ भ्यवार करेंगे तो मुझे लगता है कि ये बहुत शिक्षक के नाते हम विद्यारती जीवन में एक नया सवेरा भी ला सकते हैं, नई आशा भी ला सकते हैं, बस इतना केके मेरी बात पुर्ण करती हूं और आप शब को ये नई योजना जो बने रही है विद्या विद्याभारती उत्तरपद्यस की ओर से इसमें सफल हो उसमें तग्या बनकर अपने विद्यालेव में योजना से आप लोग काम करें और एक राष्टिये परिवर्तन जो हो रहा है उसमें हमारा भी योगदान हो उस प्रकार की शुब कामनाओं के साथ मेरी बात पुर्ण करती हूं अश्तु